हेलो फ्रेंड्स मैं तारा तो चलिए फ्रेंड्स आज ये बलेरो जैकेट लेके आई हूँ जो हाब बाजू की बलेरो जैकेट होती है कोलर वाली वह आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये मेरी रिक्वेस्टर्ड वीडियो है मेरी सब्सक्राइबर को बहुत ज़्यादा इसकी डिमार्ड थी कि आप बना के बताएं तो मैंने देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से बलेरो जैकेट बनाई है 300 ग्राम के लगबगी समें वूल लगी है और एक्सल साइज में मैंने इसको बनाया है बाकी आगे मैंने स्टेप बैस टेप आप लोगों को बताया है कि आप बाकी साइज में इसको कैसे बना सकते हैं तो कोलर वाली बलेरो जैकेट है तो बनने के बाद कुछ इस तरह से लूक आता है इसका और बहुत ही अच्छी बनी है बिगनर भी अराम से इसको बना सकते हैं तो चलिए आगे बनाते हैं और कोलर इसके साथ मैंने साथ के साथ बनाया हुआ है आगे चलिए बनाते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं इस बलेरो जैकट को बनाने के लिए मैं जो वूल का इस्तिमाल कर रही हूँ वो मेरी ब्लू वैल की वर्दमान वूल है जो Blue Bell Company की वर्द मानवूल आती है उससे बना रही है और मूंगिया कलर लिया है बाकी आप किसी भी कलर से बना सकते हैं नो नबर की सलाई से इसको बनाने जा रही हूँ तो देखें सबसे पहले हमने यह जो मैंने बना रखा है यहीं से स्टार्ट करेंगे और थोड़े से फंदों में आप लोगों को यह बताऊंगी बनाना तो यहां मैंने 55 फंदे डाल रहे हैं मतलब 50 और 5 फंदे उपर तो 55 फंदे 55 फंदे में डाले हुए है 55 फंदे आपने सिंगल धागे से डालने तो देखिए आपने कैसे करना है गोले वाला यह देखिए तो आपने का करना है धागा सिंगल लेना है इस तरह से सिंगल धागा ले लेंगे और जितना लंबा छोड़ना है उतना कर लीजिए ब और बहुत ही simple तरीके से बना रही हूँ बाकिया आप इसमें design भी डाल सकते है अब देखिए आपने ये हमारा छोड़ा हुआ दागा है और ये गोले वाला है गोले वाला दागा आप इस तरह से कर लें और इस दागे से आपने फंदे डालने है तो देखिए हमने इस तरह से simple फंदे डालने है और थोड़े थोड़े डिले हाथ से फंदे डालेंगे ज़्यादा tight नहीं डालेंगे तो इस तरह से हम simple फंदे डालेंगे इस तरह से 55 फंदे डालके त्यार कर लूगी मैं तो देख़िए मैंने या थोड़े से फंडे डाल लिए आपने फिप्टी फाइफ फंडे डाल ले हैं उनको आपने किस तरह से बनाना है तो देख़े शबसे पहली सलाही में चाहे आप पहला फंडा उतार लीजिए इस तरह से उतार लेंगे और आगे धगा करके इस तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे इन सारे फंदों का आपने उल्टा उल्टा बनाना है तो यह पूरी रो मैं उल्टी उल्टी कर लोगी लास्ट का फंदा आपने सीधा रख लेना है मैं सीधा ही रखूंगी ऐसे सीधा रख लिया अब आपने उल्टी सलाई भी उल्टी बना लेनी है और हम ऐसे ही चार सलाईया निकाल लेंगे यह दूसरी सलाई है तो दो सलाईया और हम उल्टी उल्टी दोनों तरफ से निकाल लेंगे तो देखिए यहाँ पे मेरी चार सलाईया कम्पलीट हो गई है अब चार सलाईयां बनाने के बाद अब देखिए हमने दो सलाईयां सीधी तरफ से सीधा बनाना है और उल्टी तरफ से उल्टा बनाना है तो यह हमारी टोटल छे सलाईयां हो जाएंगी तो सीधी तरफ से मैं सीधा बनाऊंगी अब और उल्टी तरफ से उल्टी तो चार नी में तो मैं बना लेती हूं देखिए यहां पे पांचमी सलाई कंप्लीट हो गई अब छेमी सलाई उल्टी बना लेंगे यह चेमी सलाई आपने उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर लेनी है देखिए इस तरह से हमारी छे सलाईयां कंप्लीट हो जाएंगी अब आपने क्या करना है फिर आपने दो सलाईयां सोरी चार सलाईयां उल्टी निकालनी है इस तरह से तो आपका यह पैटर्न इस तरह से आ जाएगा देख लीजी इस तरह से चार सलाईयां आपकी इसमें ये हैं और दो सलाईयां सीधी और रूल्टी है तो इसी पैटरन को आपने इस तरह से बनाते हुए जाना है और लगबग कम से कम आपने इसको कितना बनाना है 55 फंदों में वो मैं आपको हमने खींचना है इसको क्योंकि हमेशा जब भी हम स्वेटर डालते हैं तो हमारी स्वेटर बढ़ती है तो ये देखें 20 इंच के करीब ही आ रहा है खींचने के बाद ये देखिए थोड़ा सा ही खींचना है आपने जादा नहीं तो 27 मेरी यहाँ पर ये टोटल जो उल्टी उल्टी आपको दो दो लाइने दिखाई दे रही है ये बन गी है अब देखिए आपने क्या करना है आपने यहाँ तक छोड़ देना इसको और जो भी साइस जैसे मैंने आपको यहाँ पर 20 नाप के दिखाया अगर आपकी 36 का नाप 38 है तो आप 19 करिए अगर 36 है तो आप यहाँ पे 9 कीजिए तो इस तरह से आप कर सकते हैं इसको तो उसके बाद देखिए आपने क्या करना है थोड़ा सा बता देती हूं आपको उसके बाद आपने देखिए यह साइड आप बना रहे थे उपर की तरफ लेकिन अब आपने यह जो सीधी साइड आपकी यहां से आप कोने से देख लीजिए ध्यान से यह देखिए हम इस तो इस तरह से कोने से स्लाई डालके और इसको इस तरह से ऐसे यहां से देखिए निकाल लिया और इसको गाठ लगा लेंगे पहले इन दो को तो देखें गांट लगा ली अब देखें आपको जितने भी यहां पर लूप दिखाई दे रहे हैं इनमे आपने एक एक करके यहां पर फंदे उठाने यह देखें एक एक करके इस तरह से उठा लेंगे single दागेगे नहीं, जो लूप दिखाए दे रहा इस तरह से, ऐसे, यह देखिए, असानी से उठाए जाएंगे फंदे, ऐसे, यह देखिए, तो हम यहां से फंदे उठा लेंगे, यहां से लेके यहां तक मैं फंदे उठा लेती हूँ देखिए मैंने यहां पे सारे फंदे उठा लिये हैं यहां से लेके यहां तक मेरे पास 82 फंदे उठे हैं मतलब 82 फंदे उठे हैं यहां से यहां तक तो यह 82 फंदे अगर आपके पास कम फंदे उठते हैं भी कोई बात नहीं, तो ये 82 फंदे कम हैं, तो मैं क्या करूँगी, जो मेरे फंदे कम रह गए हैं, अब देखिए, जो फंदे कम रह गए हैं, हम क्या करेंगे, उल्टी सलाई में हम, ये हमारी दूसरी साइड की सलाई है, उल्टी सलाई में मैं क्या करूँगी, इन फंदों क 110 करेंगे तो 110 करने के लिए हमें यहां टोटल 20 और 28 तो कम से कम 28 फंदे उठाने पड़ेंगे तो जैसे हम सिंपल स्वेटर बनाते हैं एक्सल साइज में तो हमारे 110 फंदे बहुत होते हैं अगर हम डिजाइन में बनाते हैं तो हम 120-125 रखते हैं जब डिजाइन थोड़ा कर लें सिंपल बना रही हूं तो मैं इसी तरीके से कर लेना हूँ अगर आप इसमें डिजाइन डाल रहे हों आप डिजाइन भी डाल सकते हैं इस पल्ले में पूरे में तो आप यहां पर डिजाइन के तोर पर आप नीचे जो मैंने 55 रखे ह algorithms यहां पे आप 65 रख लेजिए 10 फंदे बढ़ा लीजिए तो आपके यहां भी बढ़ जाएंगे 120 बढ़ जाएंगे तो इस तरह से आप कर लें आप तो मैं simple बना रही हूँ तो simple के लिए मुझे 110 फंदे मैंने उठाने थे तो मेरे थोड़े का मैं तो मैं क्या करूँगी उल् इसी उठाएंगे तो मैं क्या करूँ भी देख लीजिए मैं थोड़ा सा उठा के बिता देती आपको देखे आपको यह दिखाई दे रहा तो आपने इसी फंदे को इस तरह से देखिए यहां से उठा लेना है और एक पंदा ऐसे उठा लिया बीच बीच में से आप गिन ग यह तीन इस तरह से आप दो दो तीन तीन चार चार फंदों के बाद एक एक फंदा उठाते जाए तो मैं बीच बीच में से ऐसे ही फंदे उठा लेती हूँ तो देखिए मैं लास्ट तक आगी हूँ और यहां से मैं फंदे उठाती उठाती आगी हूँ और यहां भी लास्ट में मेरा 28 में फंदा उठा गया है तो टोटल मेरे पास 110 फंदे हो गए और 110 फंदों को मैंने यहां पे कंप्लीट कर लिया देखिए कर लिया आप जो आपने यहाँ पर डिजाइन रखा हुआ है वही आप उपर डालिए मैंने बिल्गुल सिंपल रखा हुआ है चार सलाइए उल्टी और दो सीधी तो मैं यहाँ पर भी वही करूँगी इन 110 फंदो को मैं अब वही करूँगी जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि चार सलाइए उल्टी और दो सलाइए अपनी सीधी और उल्टी तो छे सलाइए बना बना के मैं इसको कम से कम इसकी नो इंच लेंथ करोगी तो मैं इसको बना लेती हूँ नो इंच पहले मैं चार सलाइए बनाऊंगी यह और फिर दो सलाइए सीधी तरब से सीधी और के लिदे हम और हुझ होतनी है कि मैं एक सो दस फंदो को 110 एं उठाए थे मैं उंहीं को मेंने बूh लिया है और इनको मैंने कीतना बुणा बूदा है जितना आपने मुंदा रखना है उतना बूनना आपने जैसे हम यहें पर जाकेट बना आते हो तो बाजू के लिए बाजू के लिए आप 9 इंच रख लीजिए तो बाजू लगानी है अगर आपने 9 इंच के करीब आपका 9.5 इंच के करीब आ जाएगा और यह मेरी सीधी तरफ से तीसरी सलाई है उल्टी-उल्टी क्योंगी चार-चार सलाई होगा हमारा पैटरन अब मैं इसको complete कर लूँगी तो देखिए मैं यहाँ पे last पे आगी हूँ अब देखिए मैं क्या करूँगी उल्टी साइड आगी हूँ उल्टी साइड हमने 25 फंदे बुल लेने हैं हम 25 फंदे बुल लेंगे पहले यह मैं मौंडे के लिए कर रही हूँ तो देखिए मैं पच्चिस फंदे हम मौंडे के लिए रख लिए हैं बाकी मैं यहाँ पे जो मेरे बीच में 60 फंदे हैं उनको मैं दो का एक दो का एक करके डिले हातों से सोरी ताइट हातों से गटा लोगी बीच में 60 फंदे होंगे, उनको हम इस तरह से 2 का 1 2 का 1 करके गटा लेंगे तो ताइट हातों से गटाना है आपने, जो कि 60 फंदे हैं ये तो मैं इनको गटा लेती हूँ सबको तो देखें बीच के हमने अपने 60 फंदे गटा ली हैं 25 फंदे इधर है 25 फंदे इधर है तो यहां पर देख लीजिए इस तरह से यह बन के complete हो गया मतलब यह पिछला पला कह लीजिए अब देखिए हमने क्या करना है यहाँ पे हमने यह देखिए यहाँ पे हमने यह फंदे छोड़े हुए है यह देखिए यहाँ पे छोड़े थे ना फंदे तो अब हम क्या करेंगे इन फंदों को हमने अब इसको छोड़ देंगे जो उपर वाला है इनको छोड़ देंगे और इन फंदों को अब हमने बनाना जो हमारे 55 फंदे थे 55 फंदे थे अब इनको हम बनाएंगे तो बनाएंगे किस तरह से अब क्या करेंगे देखिए मैं यहाँ पे पहला फंदा उतार लूँगी और अगले एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, सोरी, सात हो गए और इनको मैं पूरी लाइन को उल्टा उल्टा बना लूँगी तो देखिए मैंने पूरी सलाई कंप्लीट कर ली, लाष्ट का फंदा सीधा रख लिया, अब आजाए यह उल्टी दरब, उल्टी दरब भी आपने पूरी सलाई उल्टी डालनी है, लेकिन आपने क्या करना है, यहाँ पे जो आपके लाष्ट के सात फंदे हैं, उनको आप कट लेंगे, इन फंदों को नहीं बुनेंगे, अब देखिए हमने क्या करना है, यहाँ पे धागा ऐसे करके, पहला फंदा आप चाहे उतार लीजिए, और फिर धागा आगे करके, यह सलाई भी आप पूरी उल्टी कर लेंगे, तो हमने यहाँ पे सात फंदे छोड़ दिय बुने, अब आपने पूरी सलाई उल्टी और फिर उल्टी सलाई में क्या करना है, वो मैं आपको दिखाती हूं, तो यह सलाई भी उल्टी डलेगी, क्योंकि यहाँ चोथी सलाई है, दो-दो सलाई है, उपड़ से दिखाई दे रही है, उल्टी-उल्टी, चार-चार दे तो देखिए, अब हम क्या करेंगे, यहां से यह देखिए, चाहे आप यहां से उठा लीजिए, यहां से उठा लीजिए, यहां से उठाएंगे और इस पंदे को उल्टा बोनेंगे, और इस फंदे को उठाएंगे यहां से, और यहां पर दो का एक करेंगे, क्योंकि फिर फंदा बढ़ जाएगा, तो यह फंदा हम इसलिए उठा रहे हैं ताकि यहां पर जाली ना पड़े, और हमारा पता ना चलेगी, हमने यहां से एक, मतलब छोड़ा है फंदो को, तो देख आप मैं अगले 6 फंदे उल्टे बोनूँगी, मतलब टोटल यह 7 हो जाएंगे, तो 7 फंदे बोनूँगी, उल्टे उल्टे, यह देखिए, दागा पीछे करके, अब एक सलाई पूरी सीधी जाएगी, और एक सलाई उल्टी आएगी, जब आपकी सलाई उल्टी आएगी, तब फिर आपने यहाँ पे 7 फंदे छोड़ने हैं, तो इसी तरीके से आपने करते जाना, मैं थोड़ा सा बना के आप लोगों को दिखाती हूँ, इसमें कैसे करना है, यह सीधी सलाई डलेगी, क्योंकि हमारी यह जो पैटर नहीं हमारा, चार उल्टी सलाईयों का, एक उटेंगे यहाँ पे, ऐसे ही हमें करते जाना, इसको बुनते हो जाना है, तो देखिए मैंने यहाँ पे हर तीसरी सलाईय में, यहाँ पे शोट रोज की हैं, 7 फंदे छोड़ दियें, और फिर मैं वापीस आगी हूँ, वापीस आने के बाद, फिर मैंने उल्टी सलाईय मे एक फंदे के साथ उन फंदों को उठा लिये, तो देखिए इस तरह से मेरी मूंडे वाली जो लाइन है, वो मेरी शोट रोज बन गी है, मतलब यह थोड़ी टाइट हो गी है, और मैंने इसको इतना बनाया देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ, जितना मैंने पीछला पला बनाया था, जो उठा के फंदे बनाये थे, वो मैंने जितना बनाया, जितनी उसकी लेंथ है, उसके अकोडिंग यह बनाया था, तो देखिए, इसकी गोलाई अपने आप अंदर की तरफ यह मुड़ता जाएगा, और यह गोल आ जाएगा, देख लीजिए, इस तरह से आयर से short rows की है, short rows तरफ करने ही है, जिस तरह आपका मॉंड़ा हो, तो short rows मैंने बताई आपको करना कैसे करनी है, तो देखिए, मैंने इतना बना लिया इसको यहां से बनाना स्टार्ट किया था यहां से यहां से किया दा स्टार्ट और देखिए इतना मेरा बन गया और ना आपके देखेंगे तो ब्राबर आ रहा है अब हमने क्या करना है यह देखिए जो पिछले पल्ले के हमारे 25 फंदे यहां पड़े ह हैं हम क्या करेंगे अब इसके साथ यहां पे मैं आपको एक बार दिखा देती हूं इसको देखिए इस तरह से उल्टा करेंगे उल्टा-ल्टा सोरी सीधा-सीधा मिला देंगे यहां पे और यह देखिए हमारा मोंडा बन गया अगता का और यह जो 25 फंदे हैं और पीछे के जो 55 फंदे हैं इन 55 फंदों में से 25 फंदे हम आगे के 25 के साथ गटा देंगे तो वो कैसे करना है देख लीजिए ये सीधा है और ये भी अंदर की तरफ से सीधा है ऐसे मिलाएंगे और यहाँ पे पिछली सलाई से अगली सलाई में फंदा डालेंगे सबसे पहले दो का एक करेंगे दो कैक करके फिर हमने उसी तरीक्य से एक फंदा उतार के अगली सलाई में लाना और फिर ये लाना फिर तीन का एक होगा फिर इसी तरह से ये slice से उतारेंगे अगली slice में डाल लेंगे और फिर इसी डालेंगे तो 3 का 1 होगा तो सारे फंदों को हमने 25-25 फंदे हैं मेरे तो उनको हमने इस तरह से घटा लेना है गटाना बहुत आसान है जैसे हम मौंडा गटाते हैं तो यह उसी तरीक्ये से है यह देखिए इस तरह से मैं गटा लोगी तो देखिए मैंने सारे यह जो 25-25 फंदे थे यह गटा लिए और जो मेरे 55 फंदे थे इसमें से मेरे 30 फंदे बच गये हैं इन 30 फंदों को आप चाहें तो किसी सलाई में डाल के रख लीजिए यह 30 फंदों को ऐसे डाल के रख लिया और इनको मैं जब सीधा करूँगी इस तरह से यह देख लीजिए तो मेरा यह मोंडा बनके त्यार हो गया एक साइड का यह देख लीजिए धान से एक तरफ का मोंडा बनके त्यार हो गया और यह जो मेरे 30 फंदे हैं इनको हम इस तरह से चोड़ देगे अब देखिए आपने क्या करना है मैं आपको दिखा देती हूं एक बार फिर जो हमने स्टार्टिंग में यहां सिंगल दागे से फंदे डालेगे अब हम क्या करेंगे इन फंदो को हम खोलेंगे तो खोलेंगे क्यों कि हमने इनको अब बुनना है इस तरफ का तो हम क्या करेंगे उस दाग्यों को आसानी से खुल जाएगा वह क्योंकि हमने सिंगल तरीके से डाला हुआ तो आराम से आप उसको एक-एक करके फंदों को निकालिए और एक सलाई में उठा लीजिए तो वह 55 फंदे होंगे 55 फंदे आप इस तरीके से उधेड उधेड के य लाए थे सलाई में nis इंगल धागे को वह उधेड के और यहां पे 55 फंदर दिवारा कर ली है और यह लास्ट का फंदा आहा देखिए लास्ट के फंदे को भी मैं उधेड लोंगी यह देखिए यहां से इसमें गांट लगाई थी हमने यहां से इसको तोड़ा सा सुला ढालके इस तरह से उद्रीख लेंगे यह लाम से उद्र जाता है यह तरीके से अब देखिए हमने सेम उसी तरीके से करना है यहाँ पे हमारी 4 सलाइज उल्टी दिखाई दे रही है हमें आप हमें क्या करना हमें इस तरफ फंदे छोड़ते जाना मतलब sleep जो हमारी short rows है वो हमें इस तरफ करती जाना है इस तरफ हमें वैसे ही बुनना है पहला फंदा उतार लेंगे और अगले जो भी फंदे आपके उनको सीधा सीधा बना ले last तक मैं सीधा सीधा इसको बनाती जाओंगे तो मैं इस पूरी रो को सीधा सीधा फंदे साथ हमने छोड़ देने हैं, हम छोड़ते जाएंगे इनको तभी हमारी जो शोट रोज है वो बनेंगी, तो यहीं से हम बीना बुने इसको ऐसे टर्न कर लेंगे, यहां पे मैंने बारीक सलाई लगाई थी, तो मैं इसको उतार के अपनी नो नमबर की सलाई लगा लू गाएंगे, तो साथ फंदे हमारे छूट गए हैं, यहां पे साथ फंदे हमने नहीं बुने हैं, तो मैं पूरी सलाई लटी बना लोगी, तो देखिए अब हमने यहां पे अपनी लटी रोव कंपलीट कर लिये, अब हम क्या करेंगे, यहां से फंदा उठा के यह हम पूरी पूरी रो में यहां तक ऐसे बुंटी जाओंगी उल्टाउटा अब देखे में लास्ट में आगी हूँ लास्ट में आके देखे हमने यहां पे शाथ फंदे चोड़े देखे अब हम क्या करेंगे, इस तरफ सीधी दरफ आए हम तो यहां से एक फंदा उठाएंगे और यहां पर दो का एक करेंगे और अगले साथ फंदों को यह दो का एक करके अगले छे फंदों को हमने बना लेना है उल्टा उल्टा क्योंकि यह हम उल्टे उल्टे रखेंगे यह फंदे हमने उल्टे उल्टे रखने है लास्ट का चाहिए आप सीधा रख लें इस तरह से देखिए अब आपने तीसरी सलाई में एक फंदा यहां से उठा के पूरी रो कम्पलीर की है और आप आपने ये पूरी रो उल्टी बनानी है तो इसी तरह से आपने करते जाना है अब उल्टी सलाई आपकी उल्टी आएगी और सीधी तरफ आपने फिर जो सलाई आपकी आती है उसमें आपने लास्ट के साथ फंदे छोड़ देने हैं और फिर आपने इसी तरीके से उसको बनाते जाना है और अपना ये इस साइड का प दिखा देती हूं तो देखिए आपने जिस तरह से यह देखिए यहां से आपने इसी तरीके से अब देखिए सीधी सलाई आपकी आएगी यहां से आएगी वही साथ फंदे छोड़ने हैं आपने फिर बैकाना है फिर सीधी सलाई में वहां से एक फंदा उठाके दो काई करके साथ फंदे बुन लेने हैं फिर बैक आना है फिर आपने इस तरह से जाने और फिर आपने साथ फंदे छोड़ने हैं तो इसी तरह से करते करते आपका ये फल्ला भी फोल्ड होता जाएगा जैसे आपका ये फल्ला फोल्ड हो है तो ये मैंने आपको बना के दिखाया, थोड़ा सा ये देखिए, इस तरह से ये देखिए, ये भी इसी तरीके से आ जाएगा, तो मैं इसको भी इसी तरीके से बनाती ही जाऊंगी और इसकी length कम्प्लेट कर लेती हुआ, तो देखिए मैंने यहाँ पे दूसरा भी बना के कम् तीस फंदों को हमने इतना फालतू बना लिया, वो इसलिए बनाया है क्योंकि जो बिच्चे का, जो back side का गला है, उसके साथ हमें attach करना है, तो देखिए, आद्दा हमने इस तरह से ये बना लिया, ये तीस फंदों को ऐसे बनाते गए, और तीस फंदे जो हमने उस तरफ छ स्वेटर बनाते हैं, तो नॉर्मल गलों में करते हैं, गटाते हैं, तो हमने क्या करना है, यहाँ पे देखिए, ये back side का गला है, और इन दोनों पल्लों को हमने तीस तीस फंदों को गटा लेना है, लेकिन इनको गटाना कैसे है, हमने सीधी तरफ से गटाना है, हम क्या करत गटाने का तरीका वही है पिछली स्लाई से अगली स्लाई में फंदा डाल लेंगे और इसको खीच लेंगे यह देखिए इस तरह से खीच के सबसे पहले दो का एक करेंगे सबसे पहले हमने 2-1 कर लेना है यह देखिए 2-1 किया और फिर पिछली सलाइस से अगली सलाइवे डालेंगे फिर यह डालेंगे फिर 3-1 अब हमारा हर बार तीन का एक, तीन का एक उत्ता जाएगा और हम थोड़ा डिल्ले हाथों से गटाएंगे इसको क्योंकि यहां से हमारा कोलर है जो बैक साइड में यह कोलर हम अटैच कर रहे हैं तो माल लीजिए यह वाला तो इस तरह से मैं सारे फंदे एक एक करके 30-30 इस तरह से गटा लोगे थोड़ा सा डिल्ला हाथ रखिए यहां पर टाइट ना कीजिए ऐसे ऐसे हम थोड़ा डिल्ला रखेंगे तो देखे लास्ट के भी हमने तीन फंदे अपने गटा लेने हैं और जो हमारा यह धागा है यह वाला इसके अंदर से हम इसको जो हमारा गोले वाला गोला है इसको ऐसे निकालके और इसको गाठ लगा लेंगे गाठ लगा लेंगे और इस दागे को थोड़ा काट लेंगे अब देखिए जो हमारी यह सिलाई है यह उपर आ गई है यह वाली उपर इसलिए की है जब हम kolar ऐसे पल्टेंगे तो हमारा ये बार की तरफ मत्रफ अंदर की तरफ नहीं दिखाई देगा तो ये देखिए गला हमारा इस तरह से अटेच कर लेंगे हम सिलाई कर लेंगे सिलाई करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा आपको यहां बता देती हूँ सिलाई करना भी सिलाई के लिए बीचों बीच ऐसे टांक लीजिए इस तरह से मिला लीजिए इसको और चाहे आप आदा-दा सिल्ले ऐसे साइड में से इस तरह से यह आपने साइडों से उठा उठा के इस तरह से सिलाई कर लेनी है बहुत ही इजी है चाहे आप सीधी तरब से करें चाहे आप ओल्टी तरब से कर लें इस तरह से मैं पूरी सिलाई दोनों तरब से ऐसे इस तरह से पहले इस तरफ की कर लोगी ये लूप से दिखाई दे रहे हैं इसको इस तरह से और इस तरफ दिखाई दे रहे हैं इस तरह से इस तरह से तो बहुत ही सीम्पल है हमारी सिलाई तो मैं इसको कर लेती हूँ तो देखिए सिलाई के बाद मेरी बलेरो जैकेट का लुक कुछ इस तरह से आ रहा है यहाँ पे मैंने एक बटन होल लगा लिया है बटन होल नहीं बनाया था ऐसे ही बटन लगा लिया और इस तरह से इसका लुक का रहा है बाकी साइज के लिए आप 8-8 फंदे कम कर लीजिए अगर आपका हाथ टाइट है तो 6 फंदे कम कर लीजिए तो इस तरह से आप बलेरो जैकेट को बना सकते हो और यहाँ पे अगर कुछ लगाना चाते हो आप जैसे लटकन से लगाना चाते हो तो आप लगा सकते हैं क्रोशिया करना चाते हो तो क्रोशिया भी कर सकते हैं और देखिए बन के हमारी बलैरो जकट त्यार होगी तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को लाइक शेर चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिए